सुबह का समय है, सभी लोग सो रहे हैं। तभी घर में एक पागल कुत्ता घुस जाता है। कुत्ता गाय के पास चला जाता है। कुत्ते ने गाय को बहुत बुरी तरीके से काट लिया है और गाय के पैर में से खून निकल रहा है। तभी सभी लोग उठ जाते हैं।
अरे पागल कुत्ते ने गौ माता को काट लिया है। रमेश जल्दी से लाठी लेकर आओ, जल्दी से लाठी लेकर आओ, कुत्ता काट लिया गौ माता को। क्या हुआ पापा, क्या हुआ, कहाँ क्या हुआ? आता हूँ आता हूँ।
रमेश को देखते ही कुत्ता भाग जाता है।
पापा पापा जल्दी आओ, गाय बहुत तेज चिल्ला रही है।
सभी लोग भागकर गाय के पास आ जाते हैं। क्या हुआ पापा, क्या हुआ? बोलो बोलो क्या हुआ? हे भगवान, उस कुत्ते ने गौ माता के पैर में भी काट लिया है। कितना खून बह रहा है गौ माता के पैर में से। गौ माता ने उस कुत्ते का क्या ही किया था जो काट लिया उस कुत्ते ने। तभी गौ माता बेहोश होकर जमीन पर गिर जाती हैं। ये सभी होते हुए चिंकी मिंकी अपने छत पर से देख रहे हैं।
अरे मम्मा मम्मा क्या हुआ?
पागल कुत्ते ने गौ माता को काट लिया, देखो।
क्या? हे भगवान!
अरे कोई तो डॉक्टर को फोन करो। रूपा दीदी जल्दी से फोन करो ना डॉक्टर को।
फोन बाद में करना, पहले मुझे कोई कपड़ा दे दो जल्दी से। मैं गौ माता के पैर को बांध देता हूँ ताकि उनका बहता खून रुक जाए, जल्दी से दो।
ठीक है पापा, मैं जल्दी से कपड़ा लेकर आ रही हूँ।
सोना जल्दी से जाती है और घर में एक पुराना कपड़ा लेकर आती है। ये लो मम्मी, जल्दी से गौ माता को कपड़ा बांध दो। मालती जल्दी जल्दी गौ माता के पैर में कपड़ा बांध देती है।
आज मैं इस पागल कुत्ते को जान से ही मार दूंगा।
रमेश गुस्से में लाठी लेकर घर से बाहर निकल जाता है।
नहीं छोड़ूंगा मैं उसे। हाँ।
अरे कोई डॉक्टर को बुलाओ, कोई डॉक्टर को बुलाओ जल्दी से। मेरी गैया, मम्मी आप रो मत, मैं अभी डॉक्टर को फोन करती हूँ जल्दी से।
मेरी गैया।
रूपा जेब में से फोन निकालकर डॉक्टर को फोन करती है। हेलो डॉक्टर, जल्दी से आप मेरे घर आ जाइए, मैं रूपा बोल रही हूँ।
रूपा बेटी, मैं बाहर हूँ, मैं नहीं आ सकता।
क्या हुआ रूपा बेटी, डॉक्टर साहब ने क्या कहा, कब तक आएंगे वो? डॉक्टर साहब बाहर हैं, मुझे शहर के डॉक्टर को कॉल करना होगा। मम्मी रुको। ठीक है बेटा, जल्दी से करो।
रूपा शहर के डॉक्टर को कॉल करती है।
हेलो डॉक्टर, मैं रामपुर गांव से बोल रही हूँ, एक अर्जेंट काम है।
तभी Panno उतरकर नीचे आ जाती है। पीछे पीछे चिंकी और मिंकी भी आ जाते हैं।
यार गाय बेहोश हो गई। हाँ यार, मेरी गौ माता, गौ माता उठो, गौ माता।
क्या हुआ रूपा बेटी, डॉक्टर आ रहे हैं ना? हाँ हाँ मम्मी आ रहे हैं डॉक्टर। तभी एम्बुलेंस आ जाती है। तभी एक डॉक्टर एम्बुलेंस से बाहर आती है। पता तो यहीं का बताया था, फोन पर बताया था, लेकिन यहाँ तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है। लगता है मुझे फोन करना पड़ेगा। हाँ वो यही नंबर है जिससे कॉल आया था, अभी मिलाती हूँ। डॉक्टर फोन मिला देती है। तभी रूपा घर से बाहर आ जाती है। अरे लगता है डॉक्टर साहब मुझे फ़ोन मिला रहे हैं, मैं उन्हें बोलती हूँ। डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब आप अंदर आ जाइए, मैंने ही आपको फ़ोन किया था। ठीक है ठीक है चलिए।
दोनों घर के अंदर चले जाते हैं। कितनी देर पहले कुत्ते ने गाय को काटा। नर्स भी रूपा के पीछे पीछे घर के अंदर चली जाती है।
अरे ये गौ माता तो अभी तक बेहोश है, वैसे इन्हें कुत्ते ने काटा था ना? हाँ हाँ, पागल कुत्ते ने काट लिया था। पागल कुत्ते का जहर शरीर में फैल गया होगा। गौ माता को जल्दी से एम्बुलेंस में ले चलो, हमारी एम्बुलेंस में सब सुविधा है, हम एम्बुलेंस में ही ऑपरेशन कर देंगे।
फिर ले चलो एम्बुलेंस में मेरी गौ माता को। तो ठीक है, सभी लोग मिलकर गौ माता को उठाओ और एम्बुलेंस के अंदर लेकर चलो। ठीक है मैम, हम सभी मिलकर उठाकर ले चलते हैं। सभी लोग मिलकर गौ माता को उठाने लगते हैं। अरे गौ माता कितनी भारी, उठाया ही नहीं जा रहा। ओह,
अरे ऐसा मत बोलो, ये हमारी गौ माता है। हाँ हाँ ले चलो, आराम से ले चलो।
हाँ हाँ ले चलो, उठाओ आराम से, चलो चलो चलो। हाँ हाँ
देख के रखना, आराम से देख के, चढ़ो चढ़ो बस में चढ़ो, आराम से रखना। हाँ हाँ रखो। हाँ गाय एम्बुलेंस के अंदर आ जाती है।
नर्स जल्दी से मुझे इंजेक्शन ला कर दो।
ये लीजिए डॉक्टर साहब, जल्दी से पकड़िए।
डॉक्टर इंजेक्शन लेकर गाय को लगा देती है। इसे लगाते ही हो सके तो गाय को होश आ जाए। नर्स मुझे जल्दी से पट्टी और दवाई दो, मैं जल्दी से इनके पैर में पट्टी बांध देती हूँ।
हाँ हाँ डॉक्टर साहब, मैं पट्टी दवाई लेकर आ रही हूँ।
नर्स पट्टी और दवाई निकालने लगती है।
ये लीजिए डॉक्टर, मैं पट्टी और दवाई लेकर आ गई हूँ, आप जल्दी से कर दीजिए उनकी पट्टी।
डॉक्टर गौ माता की दवाई लगाती है और फिर उसी के ऊपर से पट्टी बांध देती है। बाहर सभी लोग खड़े होकर गौ माता को देख रहे हैं।
पट्टी तो बांध दी है, अब गौ माता को होश आ जाना चाहिए। मेरी गौ माता बस जल्दी से सही हो जाए माता रानी।
मामी आप रो मत ना, गौ माता जल्दी से सही हो जाएंगी। देखो डॉक्टर आ गए हैं ना।
आप लोग चिंता मत करिए, थोड़ी देर में गौ माता को होश आ जाएगा। जय हो माता रानी की, जय हो मेरी गौ माता अच्छी हो जाएंगी, जय हो।
इधर रमेश हाथ में काला कुत्ता लेकर आता है। पापा मैं काले कुत्ते को पकड़कर ले आया हूँ, इसी ने हमारी गौ माता को काटा था। हाँ तो अब मैं क्या करूँ, काट लिया तो अब क्या ही करें। अरे कुत्ता भी बेहोश है। डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, आप इसे जल्दी से सुई लगा दो ताकि ये कुत्ता भी सही हो जाए और इसका जहर खत्म हो जाए।
हाँ आप सही कह रहे हैं, बस इसे जल्दी से एम्बुलेंस के अंदर लिटा दो, मैं इंजेक्शन लगा देती हूँ।
रमेश उस कुत्ते को एम्बुलेंस के अंदर लिटा देता है। डॉक्टर बिना देरी किए कुत्ते को सुई लगा देती है। थोड़ी ही देर में
गौ माता को होश आ जाता है। जोर से बोलो गौ माता की जय, जोर से बोलो गौ माता की जय, जय हो, जय हो माता की जय, जय।
गौ माता की जय, माता की जय, गौ माता की जय, जय हो, दोस्तों मेरी गौ माता ठीक हो गई, भगवान का लाख लाख शुक्र है। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video. Bye bye.